हिंदी पड़ी क्यों है उदास, इसके लाल हैं इसके पास। हिंदी पड़ी क्यों है उदास, इसके लाल हैं इसके पास। हिंदी को समृद्ध बनाने की हम कसम खाएंगे, जन जन अगर साथ दें तो हिंदी को ही अपनाएंगे, हिंदी को ही अपनाएंगे। नमस्कार, Hindi sahitya warta परिवार की तरफ से आप सब लोगों को हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों, 10 जनवरी को ही विश्व हिंदी दिवस के रूप में क्यों मनाया जाता है, आइए जानते हैं। पहली बार 2006 में विश्व हिंदी दिवस मनाया गया था, जिसका मुख्य उद्देश्य हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए जागरूकता पैदा करना तथा हिंदी को अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में स्थापित करना रहा था। विश्व में हिंदी का विकास करना और इसके विस्तार करने के लिए विश्व हिंदी सम्मेलनों की शुरुआत की गई थी और प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन 10 जनवरी 1975 को नागपुर में आयोजित हुआ था और तभी से इस दिन यानी 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। हिंदी के संबंध में फादर कामिल बुल्के, जिनका संबंध बेल्जियम से था, वो कहते हैं, भारत में संस्कृत माँ है, हिंदी गृहिणी और अंग्रेज़ी नौकरानी। इसका मतलब ये नहीं कि हमारा दूसरी भाषाओं के प्रति आदर नहीं है या सम्मान नहीं है। बात यह है कि भारतवर्ष में हिंदी भाषा को क्या वो सम्मान, क्या वो इज्जत मिलती है जो उसे मिलनी चाहिए। हिंदी के संबंध में अगर कोई विदेशी इस तरीके की बात कह सकता है तो हिंदी भाषी या भारत का नागरिक क्यों नहीं, ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। आज भारतवर्ष के अलावा अन्य देशों में भी हिंदी को बढ़ावा दिया जा रहा है और विश्व के कई विश्वविद्यालयों व स्कूलों में हिंदी शिक्षण का, हिंदी में ही शिक्षण किया जाता है। जैसी अमेज़ॉन, फेसबुक, गूगल जैसी विदेशी कंपनियों ने भी हिंदी को विशेष महत्व दिया है। ऐसे में आज दिनों दिन हिंदी का महत्व बढ़ता जा रहा है। आज सिर्फ आवश्यकता इस बात की है कि हिंदी को हम सब लोग वही दर्जा, वही इज्जत, वही मान सम्मान प्रदान करें जिसकी हिंदी हकदार है। एक बार फिर से आप सभी लोगों को विश्व हिंदी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। शुक्रिया। जय हिंद, जय हिंदी।